बीजेपी को एक और बड़ा जटका लगा है जगदी शेटा अर्जनों ने स्तीफा दे दिया था पार्टी से टिकेट ना मिलने से नाराजगी के चलते अब वो कॉंग्रिस में शामिल होने जा रहे हैं और जगदी शेटार ये दावा कर चुके हैं कि उत्तर करनाटक जो है व तो करनाटक में बीजेपी के लिए बड़ा जटका इसको माना जा रहा है हुबली धारवार सेंट्रल सीट से विधान सबाचुनाओ के लिए टिकेट नहीं मिलने से नराज बीजेपी सरकार के पूर मुक्मंतरी जगदी शेटार ने इस्तीफा दे दिया है इससे पहले कई मुलाकातों का बाचीत का दौर इनका जला बीजेपी के साथ लेकिन बात वहाँ पर नहीं बन पाई और नराजगी यहां तक पहुँची कि अब रास्ते बीजेपी से अलग इनोंने किये और अब कॉंग्रेस जॉइन ये कर रहे हैं कर तो यहां पर जग्दी शेटार जो है टिकेट ना मिलने से नाराज थे और वो बार-बार इसे अपना अपमान बता रहे थे कई बैटकों का दौर जो है वो भी चला एक बार सुन लेते हैं यहां पर क्या कुछ कह रहे हैं नेता अब कर दो यहां पर जो है संधार, स्वाविमानी, पाउशा, आवर हैसेनली उन्दु सन्न कप्चुक्य यह इल्लदे उन्दु राज्काणा मालकूटमान वेट्टी, सुपारो नलुवत्तु नलुवत्ते इद वर्षा, संग परिवारा, बीजेपी, यल्लकुडे केल्समाणी, संध defe constituents, इदसां शंध्योटमान वे नायकरा केशसमाणी रे, सिद्रामैय स्भी आवर्णे संध्योटमान वे स्थ्वान वे आप्रिश्तारस्तान वेन री उन्दु सஞोटमान वे नायकरा केशसमाणी रे, पाक्षएधा उध्या, अधिक्शिस्ताना यह उल्ला कूडा हालत उपमुखियर मंध्री आगी, विलोथ पक्षिते नायकर आगी, स्बीकर आगी पुडा आइवत्तो वरुग्यलसवना आइवत्तो माडित आरे. अन्ता विशेष्य वेक्ति, इडी राज्यक्ये, यल्लब पक्षिकर पुडा, वंधु अश्यर मूदत्त शक्ति नम्मोंदे पूर इदे. अवर के आइच्प्रिश्री नष्थ आख, और विव वन्धी कॉम्रेस्मन, और विव वाले कॉम्रेस्ट वर्कर्स, वेड़ लाक तो वेल्कम आप्षिकर नम्मा, नायकरदता, शास्कागः पक्षित नायकरदता, सिद्रामयसाद रुपूडा, इवन्दु, पवित्रव वहार डिनानों स्वागत तो वन्ना इसंदर वडार अगल ऑई साज है इधे लेहर अमरसीग पाट्डी लोगसभाचा अच्छाष्द दो आपने लुग्मेंट कोड़ी अब पर फिजु पूर सो कांडिने स्ट गविश्ण पूरी अचाहिए अगंड़ीर अद प्रेशण नि यारु जासिय सिनना देद्पुड़ कुपधिला शिवस्पेकु मत यल्ला माधिमस ने इतरू इवत्तो बाड़ा पवीत्र दिना शुबगड़के शुबस्मारंबा निमुकुड़कुड़ाई संदब दिल्दानू स्वाधित अवन माणी इवत्तो मात्या मानियाश्ट्री करगे साहिब रगे तक मना उद्धिश इसी मातन लिखे तक मना अवना विचाना वना तिरस दिके नानों और के इवाईकना हैंडों मादेगे कि एपिसी सिरा अध्यक्ट छलाना शुकुमार वे स्वियल्पी नाहेकरो माजी मुख्यमंत्रिगडा स्री मात्प्सिग्रा मैनों वे आगों विशेश वागी इवत्तो नम पुच्छक्य के स्वियर्थिक्पुवन थेड़ी नम पक्षद सदश्वन सदश्वन स्विकार मनता इर्थक्टनता माजी मुख्यमंत्रिगडु मत्पु धीरग काला असेंब्लिये लिदों जनानों रुणागी यल्लार ना परिचे उतक्ता स्री जग्दीश शेक्टार हो रहे हागों वेडु मपाल जी हो रहे सुझे वाला जी हो रहे हागों इवेंट के मिले प्रितन था है अल्ला कि मित्र रहे हागों अखिलेश शर्मा इस पक्त है कि यह जग्दी शेटार को समझ नहीं पाए हैं बीजेपी वाले और वो जानते नहीं है में कौन हो अपमानित काफी उन्होंने महसूस किया हम लगातार इस बात को रिपोर्ट भी कर रहे थे कि वो नाराज चल रहे हैं उन्होंने मुलाकाते भी की है लेकिन यहां पर वो बीजेपी चोड़ने का फैसिला किया है बीजेपी का यह कहीना है कि पार्टी ने सोश समझ करके फैसल है दिछे बार से लगातार जगदी शेटार चुनाव जीते हैं बीजेपी के प्रधेश अद्यक्ष भी रहे प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे तो बीजेपी चाहती थी कि अब उनके सीट पर किसी नए शेहरों को मौका दिया जाए और यह बीजेपी की एक कह सकते कि दूरगामी रणनीती का नतीजा है बीजेपी चाहती है कि करनाटक समयत अन्य जो राज्य है महाँ पर नए रीड सामा ने विधायक बनकर ही रहना चाहते थे हालंकि जो सूत्र में बता रहे हैं कि धर्विन प्रधान उनसे मिलने के लिए घरपर और अन्य पार्टी के वरिश नेता भी मुख्यमंत्री बोमई भी उनके साथ थे तो कई तरह के आफर उनको दिये गए कहा गया कि आप केंद धरवाड का एरिया है वहां पर उनका काफी प्रभाव है लिंगायत ताकतवल लिंगायत नहता वो है और इससे सबस्याद नुकसान अगर किसी को होगा तो मुझे लगता है कि केंद्री मंत्री पेलाज जोशी को होगा जो की उसी राके से लोकसभा के सांसद है और जग्द से नुकसान की शतिपूर्टी की जाए और यह जिश्य तोर पर बीजेपी के लिए जैसा मैंने काई की बड़ा जटका है तो भी जग्दीश एटार करनाटक की राजनीती में बड़ा नाम हमारे साथ निहाल भी है अकलेश जी उनके पास चलते हैं निहाल अकलेश जी बता कितना इनका प्रभाव वहां पर रहा है किस कद के नेता है नराजगी हुई बीजेपी से रास्तिय अलग हो गए लेकिन करनाटक की सियासत के लिहाज से आप समझाए कितना बड़ा प्रभाव वहां की राजनीती में जग्दीश एटार के कॉंग्रेस जोइन करने से पड़ बड़े नेता वह उत्तर करनाटक के माना जाते हैं उत्तर करनाटक से पचास के आसपर पीचे हैं एक तरफ जग्दी शचार अलग हो गए बीजेपी के लुस्री तरफ लक्ष्णा साब्दी पिछ्टी बार चुनाओं साड़ गये थे लेकिन वह बहुत ही साकतवार नेता ह अजर बीजेपी से अलग हो गए हैं तो जितना असर इस्थानिये MP के चुनाओ पर पड़ेगा उसके कहीं ज्यादा असर बीजेपी पर पड़ेगा इसमें कोई दो राय नहीं है और कॉंग्रेस कासी आकर्मक हो गए कॉंग्रेस बार बार कह रही है कि पहले ये जुरपा ज जिस तरह से जब बीजेपी स्था में थी उनके खलाफ वहां पर शापेंबारी हुई उससे भी गलत मैसेज गया तो फुल मिला करके एक तरस आप कह सकते हैं कि लिंगायतों के नाराज़ के कहीं ने कहीं इन सारी बातों को लेकर चाहां इसका खावियादा पीजेपी कोई जो रहा है नहीं बात एक और दो किसी नहीं है यह बात पूरे पतास सीटों की है जो उसकर करनाटक में में खाफी बैटर करती है जहां पर लिंगायतों का बहुत ही डॉमिंट्स है यहां पर क्या कुछ जानकारी मिल रही है कि कंग्रिस बें इस वक्त जब वो पहुँच गाए है वो शामिल हो चुके है तो क्या उन्हें मिलने वह वाला सिर्फ टिकेट तक का ये मामला है या किसी पत की भी बात है या मुख्यमंतरी पत की दावेदारी भी क्या शेटार कर सकते हैं? इस पर नहीं कोई ब्यान मिलता नहीं इसे खुल करके इस बारे में नहीं का जास्त कर लेकिन जहां तक बीश शेटार लक्षा लग्षा वादिया से नेताओं लिंगायच नेताओं का सवाल है तो इनका अपना अपना काड़र है अपना एक देस है और अगर पार्टियों को आ अगले जी यहां पर जगदी शेटार की अगर हम बात करें तो बड़ा जटका बीजेपी के लिए इसको माना जा रहा है लेकिन बीजेपी ऐसे मौके कम देती है कि उनके जटका जो है वो दिखे क्योंकि कहा जाता है यह पहले ही चीजों का आंकलन अपने हिसाब से कर लेते हैं तो क्या वज़ा आपको लग रही है यहां पर के जगदी शेटार के साथ उन्होंने उस हिसाब से कोशिश नहीं कि उनको रोकने की यह उनकी नराजगी को जो है वो कम करने की क्योंकि बड़े नेदा है जाहिर है और वो अपनी बातों में कहते रहे कि मैं हर जो कर्टेरिया है बीजेपी के पूरे गरताओं मेरी उमर भी इतनी नहीं है कि मुझे जो टिकेट ना दिया जा है कि बीजेपी ने अपनी और से कोशिश पूरी की है उन्हें मनानी के लिए उन्हें दिल्ली बुलाया गया पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डाय ने उनसे साथ भी जब नहीं मानें तो फिर वहां पर केंद्री मंत्री धर्मिन प्रधान जो की चुनाव प्रभारी भी है करनाटक के उन्हें उनके घर भेजा गया मुक्य मंत्री भूमभई भी खुद उनके साथ है उस वक्स समय में थे और तमाम तरह के आफर भी उनको किये गए कि जो फैसला हो चुका था देखिए वीजेपी फैसला कर चुकी थी कि हुबली धारवार सेंटल से जग्दी शेटार को टिकेट नहीं देना है और उनसे यह कहा गया था कि आप यह पत्र पार्टी एड़ेश जेपी नड़ा के नाम दे दें के जिसमें आप लिखें कि आप च तरह का निरदेश दिया गया लेकिन वो तो चुनाव लड़ेंगे हर कीमत पर अगर टिकेट नहीं मिलता है तो निरदेली चुनाव लड़ेंगे वह इस बात पर अड़ गय थे लिए बिज़ेवाद के लिए बहुत मुश्किल परस्यती हो गई थी क्योंकि अगर जग्दे तो बहुत से चीसे अब हमारे शक्ति चुड़ गई है रावन गांदी जी जो खहते थे और कल उन्होंने कहा कोलार में कि हमको आप 150 सीट से ज्यादा दो उसका मतलब यहीं है कि वीजेटी तोड़ फोड़ के सरकार न बनाएं खरीद परोस्ते सरकार न बनाएं पैसे से, ED से, CBI से ऐसा डरा के हमारी सरकार न तोड़े इसलिए मैंक चिवम सीट कॉंग्रेस को मिलना यह एक ही हमारा निशाना है और उस निशान को उस टार्गेट को साधने के लिए हम पूरे लोग पुछिस करेंगे और मैं फिर तैदिल से उनका स्वागत करता हूं उनको शुक्रिया अला करता हूं कि वो उसी नियत से काम करेंगे जिस नियत से उस पार्टी में उन्होंने काम किया है और उसका फाइदा जरूर हम सब को मिलेगा यह कहते हुए मैं अपने प्रिस कॉंटल से चाशब्द को समात करता हूं जाहिए यह फस्विया गूइंट तो यहां पर डीके शिफ कुमार आपको आप देख रहे हैं मलीकार जुन खरगे को देख रहे हैं जग्दी शेटार जो हैं अब वो अब चारिक रूप से कॉंग्रेस में आपर शामिल हो ग गायत नेता को खोकर उठाना पड़ता है अब चर्चा सुन रहे थे इनके नराज़गी की बीजेपी की तरफ से कई मुलाकाते भी इनसे हुई कोशिशे भी रही लेकिन अब आप जो है वह नहीं बन पाई और अब कॉंग्रेस के साथ जग्दी शेटार ने भामने का फैसला किया है अब राजनीतिक रूप से पाद के निकाले जा रहे हैं कि एक कदावा नेता है कनाटक के बड़ा असर इनका माने जाता है महाँ पर